Guys, this is Sadia Julekha and you are watching me on my official YouTube channel that is Sadia Julekha official. So जैसे कि आपने थंबनेल में ऑलरेडी देख ही लिया है कि इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग डिस्कस करेंगे the questions of quantitative aptitude and ये क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आपका SSC CGL 19 प्री का है एंड
ये आपका फर्स्ट डे सेकंड शिफ्ट का है।
तो without any delay let's get started.
So
जैसा आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा उसमें क्या बोल रहा है, a dealer marks an article 40% above the cost price and sells it to a customer. Okay, so अगर सीपी डीलर ने अगर 100 पे खरीदा है तो उसने मार्कअप करके रखा है उसका प्राइस को 140 पे, 40% अबव रखा है। एंड उसके बाद क्या बोल रहा है, allowing two successive discounts of 20% and 25% on the mark price. Okay, so markup करके जितना भी रखा है उसमें दो डिस्काउंट दिया है, एक 20% का एक 25% का। सो टोटल डिस्काउंट निकालना पड़ेगा। देन बोल रहा है कि if he suffers a loss of 140 rupees then the cost price in rupees of the article is what. Solution में भी मैंने वही किया है, टोटल डिस्काउंट मैंने निकाल लिया, दो डिस्काउंट दिया था तो टोटल डिस्काउंट मैंने निकाला। टोटल डिस्काउंट निकालने से डिस्काउंट लग रहा है। सो 40% डिस्काउंट का मतलब क्या हो जाएगा कि एमपी कितना, एमपी का अमाउंट बन रहा है 60% ही बन रहा है। सो जो डिस्काउंट परसेंटेज लगता है वो एमपी के ऊपर ही लगता है। एंड डिस्काउंट लगने के बाद, एमपी में लगने के बाद that is equal to SP होता है। सो एमपी और एसपी का एक आपको रिलेशन मिल जाएगा यहाँ से। सो, बोल सकते हैं कि SP is equal to what, SP is equal to three by five of MP. Okay, अब सीपी जितना भी होगा उससे उससे 40% बढ़ा करके रखा हुआ है एमपी को। ओके, मतलब सीपी अगर x है तो आपका एमपी क्या हो जाएगा, seven by five of x हो जाएगा। ओके, सो अब यहाँ पर जो एमपी का वैल्यू मिला, एमपी और सीपी का एक रिलेशन मिल गया। सो आपको सीपी और एसपी चाहिए प्रॉफिट या लॉस निकालने के लिए। सो अब ये जो एमपी मिला seven by five of CP, अब ये यहाँ पर अगर फर्स्ट वाला कंडीशन में पुट करेंगे तो उससे आपको क्या मिल जाएगा, एसपी और सीपी का रिलेशन मिल जाएगा, जो यहाँ पर मैंने किया है कि SP is equal to three into seven हो गया divided by five into five CP. So SP और एसपी और सीपी का रिलेशन क्या मिल गया, दोनों का रेशियो पता चल गया कि किस रेशियो में डिवाइडेड है, that is twenty one by twenty five. So इसी से पता चल गया कि एसपी कम है आपका सीपी ज़्यादा है, that means कि लॉस हो रहा है। और बोला था कि लॉस कितना हो रहा है, वन फोर्टी रुपीज़ का लॉस हो रहा है। सो आप बोल सकते हैं कि four x is equal to one forty. So आपका x is equal to आपका क्या हो जाएगा, x आपका 35 हो जाएगा। और आपको सीपी निकालने बोला है, सीपी पूछा है, सो सी पी आपका क्या हो जाएगा, 35 इंटू 25 हो जाएगा, क्योंकि सी पी का रेशियो में वैल्यू क्या है, 25 है। ओके, सो मल्टीप्लाई करने के बाद आपका आंसर आ जाएगा 875। क्वेश्चन नंबर 2 में क्या बोल रहा है कि the value of the expression cosec 85 plus theta minus sec 5 plus theta minus tan 55 plus theta plus cot 35 minus theta is what. Okay, so अब आपको ये क्या करना होगा कि कॉमन मतलब, अ, ऐड करने के लिए या सब्ट्रैक्ट करने के लिए आपको दिख रहा होगा कि जो एक्सप्रेशन है उस एक्सप्रेशन में, अ, सब के एंगल्स अलग-अलग है, किसी का एंगल सिमिलर नहीं है। सो, आपको एंगल, एंगल सिमिलर बनाना होगा ताकि आप ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सको। सो, आपका जो एक्सप्रेशन दिया हुआ है वो सिंप्लीफाई हो पाएगा। ओके, सो सॉल्यूशन में आ जाते हैं। सॉल्यूशन में क्या किया है मैंने, वही किया है, कॉसेक है, कॉसेक 85 प्लस थीटा है एंड ये आपका क्वेश्चन था minus sec 5 minus theta and minus tan 55 plus theta plus cot 35 minus theta. So मैंने कॉसेक को सेक बना दिया है, मीन्स दोनों को अगर आप, अ, दोनों को चेंज करोगे तो फिर तो बात वही बन जाएगा, मतलब कुछ भी उसमें चेंज नहीं आएगा, फिर इक्वेशन आपका मतलब सिंप्लीफाई नहीं हो पाएगा। सो, मैंने कॉसेक को क्या किया, सेक बना दिया एंड यहाँ कॉट और टेन दिया है तो दोनों में से किसी एक को टेन को, अ, कॉट बना दीजिए या कॉट को टेन बना दीजिए। ओके, सो मैंने, अ, टेन को कॉट बना दिया एंड कॉसेक को सेक बना दिया। तो कैसे बनेगा, कॉसेक 90 माइनस थीटा क्या होता है, सेक थीटा होता है। सो मैंने वही किया है, कॉसेक 90 माइनस थीटा कर दिया है। सो 90 माइनस थीटा करने से मेरे को क्या मिल जाएगा, सेक 5 माइनस थीटा। अब यहाँ पर भी sec minus, uh, sec 5 minus theta था तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा। Then उसके बाद यहाँ पर टैन, टैन को मैंने कॉट बनाया है, सो ये टैन क्या हो जाएगा, मा-, टैन को कॉट बनाने के लिए क्या करना होगा, टैन भी वही होता है, tan 90 minus theta is equal to cot theta होता है। सो आपका इस तरह से आप कन्वर्जन कर सकते हो। सो कन्वर्ट करने के बाद आपका क्या आ जाएगा, minus cot 35 minus theta. So ये कॉट थीटा माइनस में है, ये कॉट थीटा आपका प्लस में है, सो ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा। So at last the answer will be 0। Question number third में आपका क्या बोल रहा है कि quadrilateral A B C D circumference नहीं होगा, circumscribe a circle if A B is equal to 8 centimetre, B C is equal to 7 centimetre and C D is equal to 6 centimetre, then the length of A D is what. Means बोलने का मतलब क्या है कि क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी आपका जो है वो सरकमस्क्राइब कर रहा है किसी सर्कल को, मतलब क्वाड्रिलेटरल आपका बाहर है एंड सर्कल आपका अंदर है। सो ये इस तरह का आपका फिगर ड्रॉ होगा। ए बी सी डी आपका ये हो गया एंड आपका लेंथ दिया हुआ ए बी आपका 8 है, बी सी 7 है, सी डी आपका 6 है एंड आपको ये पूछा है कि ए डी का लेंथ क्या होगा। ओके, सो सॉल्यूशन में भी मैंने वैसे ही किया है। मैंने ये जो मैंने फिगर अभी ड्रॉ करके बताया वो एज it is मैंने वही फिगर ड्रॉ किया है। बस मैंने क्या किया है कि ये ए से लेके मीन्स ए बी का जो ये मिड पॉइंट होगा और ए डी का जो मिड पॉइंट होगा वो दोनों का लेंथ सेम होगा। मीन्स अगर यहाँ पर मिड पॉइंट आपने मान लिया, के मान लिया इसका मिड पॉइंट, इसका एल मान लिया, बी सी का मिड पॉइंट एल मान लिया, सी डी का एम मान लिया एंड ए डी का एन मान लिया मिड पॉइंट। ओके, सो बोल सकते हैं कि K is equal to A N. Okay, so मैंने वैसे ही कर दिया है। That means कि यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ होगा और यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ होगा वो सेम होगा, इसलिए मैंने यहाँ पर ए ए लिखा है, स्मॉल ए जो लिखा है। Then उसी तरह से बाकी सबका भी हो जाएगा। बाकी सबका क्या हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ होगा वो यहाँ से यहाँ तक का भी लेंथ सेम होगा, सो बी बी हो गया। उसी तरह से ये सी सी हो जाएगा और उसी तरह से ये डी डी हो जाएगा। आप कुछ और भी वेरिएबल ले सकते हो, मैंने ये लिया है। सो, उस हिसाब से क्या बोल सकते हैं कि A plus B, small A plus B is equal to eight बोल सकते हैं। A B is equal to eight है, ए बी का लेंथ आपका एट है, B C is equal to seven, C D, C plus D is equal to six and D plus A, ये वाला नहीं पता है इसलिए उसको एक्स बोला है। और ये सबको equation one, equation two and equation three and equation four में मैंने नेमिंग के हिसाब से दे दिया है। ओके, अब चारों इक्वेशन को ऐड कर दिया, left hand side and right hand side दोनों। अब ऐड करने के बाद क्या हो जाएगा, ए बी सी और डी चारों जो वेरिएबल है वो आपका दो दो बार मिल रहे हैं, plus A plus B plus C plus D हो जाएगा is equal to, इधर ऐड करने के बाद आपका ट्वेंटी वन प्लस एक्स आएगा। अब उसके बाद ए प्लस बी आपका क्या है, एट है, तो मैंने वही एट लिख दिया, और सी प्लस डी आपका क्या है, सिक्स है, तो मैंने यहाँ सिक्स लिख दिया है। दोनों को ऐड करने के बाद इधर आपका ट्वेंटी एट आएगा एंड सॉल्व करने के बाद x आपका सेवन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर में आपका क्या बोल रहा है कि in triangle A B C, A B is equal to A C and A L is perpendicular to B C. Okay, then बोल रहा है in a triangle D F, D is equal to D F and D M is perpendicular to E F at M. Then उसके बाद बोल रहा है कि if area of triangle A B C is to area of triangle D F is equal to nine is to twenty five, then D M plus A L by D M minus A L is what. So solution में देखिए क्या किया है मैंने, पहले बोला था कि एक ट्रायंगल है ए बी सी, तो एक ट्रायंगल बना दिया ए बी सी, then बोला है कि A B is equal to A C बोला है, then बोला है कि एक ए एल है जो कि परपेंडिकुलर है किसके, बी सी के। ओके, then बोला था कि एक और ट्रायंगल है जिसका नाम डी ई एफ है, जिसमें D is equal to D F है एंड डी एम जो है वो परपेंडिकुलर है ई एफ के। सो, ये बोल सकते हैं ये दोनों ट्रायंगल का जो प्रॉपर्टी जो भी बताया गया है क्वेश्चन में उसके हिसाब से बोल सकते हैं कि ये दोनों ट्रायंगल आपका सिमिलर होगा।
अगर दो ट्रायंगल सिमिलर रहते हैं एंड दोनों का एरिया, दोनों का एरिया का रेशियो जो रहता है that is equal to the square of their one of the side. So अगर ए, ए बी सी ट्रायंगल का एक साइड ए बी हो गया और जो सेम साइड लेना होगा, मीन्स सिमिलैरिटी के बेसिस पे जो सेम साइड आएगा उसको लेना होगा, कोई और साइड नहीं ले सकते। सो अगर ए बी ले रहे हैं तो इस ट्रायंगल का डी ई लेना होगा। ओके, सो इसका स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पर मैंने वही किया है कि एरिया, सो उसके हिसाब से बोल सकते हैं कि nine by twenty five is equal to मैंने ए एल मान लिया, इसका परपेंडिकुलर, इस ट्रायंगल का परपेंडिकुलर ए एल है, इस ट्रायंगल का परपेंडिकुलर आपका एम है। So A L by D M, A L by D M इसलिए लिया है क्योंकि क्वेश्चन में ए एल और डी एम के रिस्पेक्ट में ही पूछा गया है, इसीलिए मैंने ये वाला साइड लिया है, मीन्स ये परपेंडिकुलर लिया है। ओके, सो बोल सकते हैं कि A L by D M का whole square is equal to nine by twenty five. So A L by D M आपका क्या हो जाएगा, थ्री बाई फाइव हो जाएगा। अब D M plus A L आपका क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा, ये दोनों को ऐड कर दीजिए, and D M minus A L आपका क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, ये दोनों को सब्ट्रैक्ट करने से। सो आपका एट लास्ट आंसर फोर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में क्या बोल रहा है आपका, P Q R S is a cyclic quadrilateral in which P Q is equal to X, Q R is 16.8 centimetre, R S is 14 centimetre, P S is 25.2 centimetre and P R bisects Q S. Then what is the value of X. तो सॉल्यूशन में देखिए मैंने क्या किया है, हम्म, मैंने बोला है कि पी क्यू आर एस जो है वो आपका साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। सो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल मतलब क्या होता है, जो आपका क्वाड्रिलेटरल होगा वो सर्कल के अंदर होगा। ओके, सो अब पी क्यू आर एस आपका एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। सो इधर आप नाम दे दीजिए पी क्यू आर एस जो मैंने किया है, एंड जो वैल्यूज दिए हुए हैं वो मैंने यहाँ पर, अ, स्पेसिफाई कर दिया है, that is P Q is equal to X, Q R 16.8, R S आपका 14 एंड पी एस आपका, अ, 25.2। और क्वेश्चन में बोला था कि पी आर जो है वो बाइसेक्ट कर रहा है क्यू एस को। सो इस तरह का जब भी फिगर ड्रॉ होता है एंड ये कंडीशन दिया रहता है कि पी आर जो उसका डायगोनल है वो बाइसेक्ट कर रहा है एक दूसरे को, मीन्स एक दूसरे को दो इक्वल पार्ट में बांट रहा है। सो उस हिसाब से एक रिलेशन बनता है, मीन्स एक फॉर्मूला बनता है कि ये डायगोनल को कौन कौन साइड कवर कर रहा है। आपका साइड पी एस कवर कर रहा है and S R side cover कर रहा है। सो ये दोनों का मल्टीप्लिकेशन इज इक्वल टू आपका ये वाला दूसरा जो डायगोनल है, ये वाला डायगोनल है। सो ये वाला डायगोनल कौन कौन से साइड को कवर कर रहा है, ये साइड और ये साइड को कवर कर रहा है। तो अब ये वाला डायगोनल आपका ये साइड ये साइड कवर कर रहा है P Q and R Q. So P Q आपका एक्स हो जाएगा, एक्स इंटू आपका सिक्सटीन पॉइंट एट हो जाएगा। अब उसके बाद आप जो कट रहा है उसको काट दो, देन एट लास्ट आपका answer x is equal to twenty one हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या बोल रहा है कि द वैल्यू ऑफ, ये आपका सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, तो देख लीजिए इसमें मैंने क्या किया वही चीज़ लिख दिया। सो आपको इसके ये टाइप का क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको बॉडमास रूल पता होना चाहिए। बॉडमास आपका क्या होता है, B for bracket, O for of होता है, ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई करते हैं अगर दो चीज़ के बीच में ऑफ लगा हुआ है, जैसे टू ऑफ थ्री है, दैट मीन्स उसका आंसर आपका सिक्स हो जाएगा। सो, बी आपका ब्रैकेट हो गया, ओ आपका ऑफ हो गया, D division, M multiplication, A for addition and S for subtraction होता है। ओके, सो ये रूल आपको पता होना चाहिए। सो, उस हिसाब से यहाँ पर सॉल्व करेंगे। So eighteen divided by two of one by four है, तो पहले आपका ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, देन आपका वही मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, सो वन बाई टू आ गया। देन उसके बाद यहाँ पर, यहाँ पर आपका डिवीज़न है और मल्टीप्लिकेशन है इस वाले ब्रैकेट में, तो मैंने इसको क्या कर दिया, थ्री बाई फोर को उल्टा कर दिया, तो ये मल्टीप्लिकेशन का सिंबल बन गया। जो कट रहा है उसको मैंने काट दिया और जो बच रहा है उस वो बच गया। देन उसके बाद ये वाला ब्रैकेट में जो ऑफ वाला है टर्म वो पहले आपका मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो मैंने मल्टीप्लाई करने के बाद आपका क्या आ जाएगा, नाइन बाई सिक्सटीन आ जाएगा। ओके, देन उसके बाद आपका यहाँ पर ये वाला ब्रैकेट को आप पहले सॉल्व करो तो क्या हो जाएगा, एटीन डिवाइडेड है, सो अगर इसको मल्टीप्लिकेशन का सिंबल करेंगे तो ये टू आपका ऊपर चल जाएगा, सो आपका इधर थर्टी सिक्स हो गया। देन इधर आपका क्या हो जाएगा, इधर आपका फाइव बाई नाइन बच रहा था काटने के बाद, सो फाइव बाई नाइन हो गया। देन डिवीजन का सिंबल है, सो डिवीजन का symbol and then two by three. अब ये डिवीजन का सिंबल को मल्टीप्लिकेशन बना दिया मैंने, तो ये उसका रिसिप्रोकेट करके मैंने यहाँ पे लिख दिया है। सो अब उसके बाद एट लास्ट मैंने क्या किया है कि इधर थर्टी सिक्स हो गया, इधर मल्टीप्लिकेशन में फाइव बाई नाइन है और इधर डिवीज़न था, तो यहाँ पर दोनों को पहले मल्टीप्लाई करना होगा, सो आपका thirty two by twenty seven आएगा। लेकिन ये डिवीज़न का सिंबल को मल्टीप्लिकेशन का सिंबल बनाने के लिए ये उलट जाएगा, तो उलटने के बाद फिर आपका आ, ये आ जाएगा। देन जो कट रहा है मैंने काट दिया है एंड जो मल्टीप्लाई हो रहा है और बच रहा है वो बच गया है। एट लास्ट आपका आंसर हो जाएगा sixteen, sixteen seven by eight.